नमस्कार, INBCN NEWS के प्रदेश की खबरों में मैं क्षितिजा देशमुख आप सभी का स्वागत करती हूँ। डालते नजर प्रदेश की खबरों पर। जिला अधिकारी एवं वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक बुलंदशहर द्वारा विधानसभा उपनिर्वाचन व आगामी त्योहारों के दृष्टिगत भारी पुलिस फोर्स के साथ नगर क्षेत्र में शांति एवं कानून व्यवस्था बनाए रखने हेतु किया गया पैदल मार्च।
जिलाधिकारी रविंद्र कुमार एवं वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक संतोष कुमार सिंह द्वारा नगर क्षेत्र के मुख्य चौराहों, बाजारों तथा संवेदनशील क्षेत्रों में भारी पुलिस फोर्स मय दंगा नियंत्रण उपकरणों सहित पैदल मार्च किया गया। आम जनमानस से अनुरोध किया गया कि जनपद में शांति एवं कानून व्यवस्था बनाए रखने में पुलिस प्रशासन का सहयोग करे और किसी भी प्रकार की अफवाह व उन्माद फैलाने वालों के बारे में तत्काल 112 नंबर अथवा संबंधित थाना प्रभारी को सूचित करें। पुलिस प्रत्येक नागरिक की सुरक्षा के लिए प्रतिबद्ध है। साथ ही जनता से आपसी सद्भाव एवं सौहार्द बनाए रखने की अपील की गई तथा सोशल मीडिया के दुरुपयोग एवं अफवाहों के संबंध में भी लोगों को जागरूक किया गया। INBCN NEWS के लिए बुलंदशहर से जावेद खान की रिपोर्ट।
फिरोजाबाद में एक बार फिर एक डॉक्टर पर गंभीर आरोप लगे हैं। एक्सरे करने वाले टेक्नीशियन के एक मासूम बच्ची की बांह का एक्सरे किया है और हाथ में फ्रैक्चर बताकर प्लास्टर चढ़ा दिया, जिसमें मासूम की बांह में इन्फेक्शन फैल गया है। मासूम के परिजन जब डॉक्टर से शिकायत करने पहुंचे तो डॉक्टर ने मासूम के परिजनों से अभद्रता कर वहां से भगा दिया है। पीड़ित परिवार टुंडला थाने पहुंचा, जहां उसने डॉक्टर के खिलाफ शिकायत दर्ज की है।
पूरा मामला फिरोजाबाद के थाना टुंडला क्षेत्र का है, जहां थाना पचखोरा के गांव सुजात नगर में रहने वाली सोनी नामक महिला ने एक डॉक्टर एक्सरे टेक्नीशियन पर गंभीर आरोप लगाए हैं। कुछ दिन पूर्व महिला की मासूम बच्ची चलते हुए गिर गई थी, जिससे उसके बाएं हाथ में अंदरूनी चोट आई थी। किसी थैला छाप डॉक्टर की सलाह पर महिला अपनी बच्ची को लेकर थाना टुंडला के एटा रोड स्थित हिमांशु एक्सरे हॉस्पिटल एक्सरे कराने पहुंची, जहां हिमांशु नामक डॉक्टर ने बच्ची के बाएं हाथ का एक्सरे किया और बच्ची के हाथ में फ्रैक्चर होने का बताया, जिसको लेकर डॉक्टर ने मासूम के हाथ पर प्लास्टर चढ़ा दिया और प्लास्टर चढ़ने के बाद मासूम के बाह में इन्फेक्शन फैलने लगा और बच्ची ज्यादा रोने लगी तो महिला बच्ची को लेकर प्लास्टर कटवाने डॉक्टर के पास पहुंची। जब डॉक्टर ने बच्ची की बाह से प्लास्टर काटा तो पता चला कि इन्फेक्शन बुरी तरह फैल चुका था। इस पर बच्ची की मां सोनी ने जब डॉक्टर से शिकायत की तो डॉक्टर ने बच्ची के माता-पिता से अभद्रता करते हुए उसको हॉस्पिटल से भगा दिया। इस घटना के बाद पीड़ित परिवार बच्ची को लेकर थाना टुंडला पहुंचा, जहां उन्होंने डॉक्टर के खिलाफ लापरवाही करने व अभद्रता करने की लिखित शिकायत दी है। फिलहाल पुलिस ने शिकायत के आधार पर मामले की जांच शुरू कर दी है। जब इस मामले में हिमांशु अस्पताल के डॉक्टर टेक्नीशियन हिमांशु से बात की गई तो उन्होंने अपनी सफाई देते हुए क्या कहा, ये आप खुद ही सुन लीजिए।
मेरा क्या कहना है, मैंने उसको एक कच्चा प्लास्टर लगाया सपोर्ट के लिए, उसको समझाया मैंने इसमें इन्फेक्शन फैल रहा है, इसे सपोर्ट के लिए प्लास्टर लगाया। मैंने उसको हर दूसरे दिन देखने के लिए बुलाया, मैंने उन्हें समझाया, इंजेक्शन लगवाने के लिए दिए, इंजेक्शन उन्होंने लग, नहीं लगवाए, लापरवाही की, उसकी वजह से पूरी तरह से वो फूल गई है। ये मैं जब बता रहा हूँ आपको कि मैंने उसको फ्रैक्चर का बताया, मैंने तो बताया इसमें इन्फेक्शन फैल रहा है, भाई बाजू में बहुत ज़्यादा सूजन थी, उसकी सूजन के सपोर्ट के लिए मैंने उसमें कच्चा प्लास्टर लगाया।
INBCN news के लिए फिरोजाबाद से रिपोर्टर रिहान अली की रिपोर्ट।
उत्तर प्रदेश के जिला फिरोजाबाद के टुंडला चुनाव आते ही क्षेत्र की जनता का दर्द उभर कर सामने आ ही जाता है। चाहे फिर क्षेत्र के लोकसभा चुनाव हो या जिला पंचायत चुनाव या फिर विधानसभा चुनाव, ग्रामीण अपना गुस्सा वोट बहिष्कार कर ही अपना दर्द बयां करते हैं।
उत्तर प्रदेश पुलिस के जिला फिरोजाबाद के टुंडला चुनाव आते ही क्षेत्र की जनता का दर्द उभर कर सामने आ ही जाता है, चाहे फिर क्षेत्र में लोकसभा चुनाव हो या जिला पंचायत चुनाव या फिर विधानसभा चुनाव, ग्रामीण अपना गुस्सा वोट बहिष्कार करके ही अपना दर्द बयां करते हैं। ऐसा ही हाल कुछ टुंडला विधानसभा क्षेत्र के गांव प्रतापपुर का है। ग्रामीण विकास न होने से नाराज विधानसभा उपचुनाव का बहिष्कार करने को मजबूर है। ग्रामीणों की मांग है कि बम्बों में पानी नहीं आता, ट्यूबवेल का पानी उतर गया है और 40 फुट नीचे पानी पहुंच गया है, जिससे कि ग्रामीणों को खेतों में सिंचाई से लेकर पीने के पानी तक की किल्लत हो रही है। वहीं ग्रामीणों में विकास को लेकर भी नाराजगी है। ग्रामीणों का कहना है कि जब तक गांव के बम्बों में पानी नहीं आएगा और हम लोगों के पीने के लिए पानी की व्यवस्था नहीं की जाएगी, तब तक गांव का कोई भी व्यक्ति मतदान नहीं करेगा। वहीं जिला प्रशासन टुंडला विधानसभा उपचुनाव में अधिक से अधिक मतदान कराने के प्रयास में जुटी है। वहीं ग्रामीण अपनी मांगों को लेकर वोट बहिष् वहीं ग्रामीण अपनी मांगों को लेकर वोट बहिष्कार के लिए अड़े हुए हैं। अब देखना यह होगा कि जिला प्रशासन गांव प्रतापपुर के ग्रामीणों को मतदान के लिए मना पाते हैं या नहीं। INBCN news के लिए फिरोजाबाद से रिपोर्टर रिहान अली की रिपोर्ट।
कासगंज कोतवाली अमापुर बंदरों का आतंक कस्बे से लेकर ग्रामीण क्षेत्र तक हर जगह है। आए दिन बंदरों के हमले से कोई न कोई घायल हो रहा है। कस्बे के जवाहर नगर में दिल्ली से अपने ससुराल आया युवक बंदरों के हमले में छत से नीचे गिर गया है और उसके हाथ, सिर और पैर में गंभीर चोटें आई है। डर के कारण परिजन छत पर नहीं जा पा रहे। दिल्ली निवासी मनोज कुमार उम्र 30 साल सोमवार की शाम पत्नी पूजा को लेने के लिए अमापुर के जवाहर नगर स्थित अपने ससुराल में आए हुए थे। बच्चे की दूध की बोतल बंदर ले गए, जिसे छुड़ाने के लिए छत पर चले गए। उसी समय छत पर बंदरों ने हमला कर दिया। बंदरों को भगाने का प्रयास करने लगे तो बंदर हमलावर हो गए।
और बंदरों के हमले से बचने के लिए मनोज पीछे हटने लगे। अचानक छत के किनारे से पैर फिसल गया और रास्ते में खड़गंजे पर आ गिर गए। युवक की चीख सुनते ही ससुराली जन एकत्रित हुए और बंदरों को भगाया। युवक के ससुराल वाले इलाज के लिए आनंद फानन में कासगंज ले गए, जहां युवक के हाथ और पैर में प्लास्टर कर इलाज चल रहा है। कस्बे के महिपाल वर्मा ने बताया कि कस्बे में हजारों की संख्या में बंदर है। आए दिन बंदरों के काटने से कई लोग घायल हो रहे हैं, अपनी जान भी गंवा चुके हैं। कई बार शिकायत किए जाने के बाद भी न तो इस ओर नगर परिषद अधिकारी ध्यान दे रहे और न ही वन विभाग के अधिकारी। कस्बे के नरेश, सविता, अमित भारद्वाज, शिवांशु माथुर, आशुतोष सविता, अजय सिसोदिया, आकाश गुप्ता, सराफ, अरुण चौहान, विवेक गर्ग, हनी गर्ग, विशाल मित्तल, मोहित गुप्ता और अन्य नागरिकों ने मिलकर बंदरों को पकड़ने की मांग की है। राठ की उरई स्टैंड चौकी से चंद कदमों की दूरी पर गल्ला व्यापारी की दुकान से दीवार तोड़कर चोरों ने सत्तर हजार रुपयों से ज्यादा का माल उड़ाया है।
मामला जनपद हमीरपुर की राठ कोतवाली के अंतर्गत आने वाले उरई स्टैंड चौकी के पास का है, जहां पर गल्ला व्यापारी शिव कुमार गुप्ता की दुकान में चोरों ने सेन लगाकर पहले पीछे से दीवार गिराई और उसके बाद 10 बोरी उड़द की दाल ले गए। दुकानदार ने बताया कि माल लगभग सत्तर हजार का है। शाम को रोज की तरह दुकानदार अपनी दुकान बंद करके घर में चैन की नींद सो रहा था कि अचानक फोन की घंटी बजने से तिलमिला उठा। जैसे ही उसे खबर मिली कि उसकी दुकान की दीवार पीछे से टूट चुकी है और दुकान में चोरी हो गई है। आनन फानन में भागकर दुकानदार जब अपनी दुकान पर पहुंचा तो उसके होश उड़ गए। पीछे जाकर देखा तो पूरे खेत में उड़द की दाल बिखरी पड़ी मिली। चोरों ने पहले कबाड़ी की दुकान का ताला तोड़ा, फिर दीवार को तोड़ा और चोरी के बाद बोरी बदलकर माल को गायब कर दिया। तो वहीं मौके पर पहुंची पुलिस छानबीन में जुट गई है। पीड़ित दुकानदार शिव कुमार गुप्ता ने बताया कि उसकी दुकान में ऐसा पहली बार हुआ। पीड़ित दुकानदार ने कहा कि चोरों की असलियत सामने आना बहुत जरूरी है। चोरों का यह दुस्साहस पुलिस के लिए एक खुला चैलेंज है। यह कोई मामूली बात नहीं, लेकिन चोरों की हिम्मत वाली बात की जाए तो चोरों के हौसले इतने बुलंद है कि चौकी से चंद कदमों की दूरी पर ही चोरी जैसी वारदात को अंजाम दे दिया गया और पुलिस कुंभकर्ण की नींद सोती रही। घटना 15 अक्टूबर देर रात की है।
और स्टैंड पे नहर के पास गल्ला की फटका दुकान किए हुए हैं।
ये डली यहाँ पे कोड भी दिखा दो।
गल्ला की दुकान से दीवार तोड़ करके औरत निकाल लिया गया। उसमें किसकी शरारत है ये पता नहीं है।
परीक्षितगढ़ थाना क्षेत्र में मंगलवार की देर रात शराब पीने से रोकने पर दहशत पर उतरे कलयुगी बेटे ने फावड़े से हमला कर अपनी मां की हत्या कर डाली है। वहीं युवक द्वारा किए गए हमले में उसकी बहन गंभीर रूप से घायल हो चुकी है।
परीक्षितगढ़ थाना क्षेत्र में मंगलवार देर रात शराब पीने से रोकने पर वहशत पर उतरे कलयुगी बेटे ने फावड़े से हमला करके अपनी मां की हत्या कर डाली।
वहीं युवक द्वारा किए गए हमले में उसकी बहन गंभीर रूप से घायल हो गई। जानकारी के मुताबिक घटना बली गांव की बताई जा रही है। ग्रामीणों के मुताबिक गांव में रहने वाला विनीत शराब पीने का आदी है। मंगलवार की रात भी वह शराब के नशे में धुत होकर अपने घर वापस लौटा था, जिसके बाद युवक ने अपनी मां रीता से और शराब पीने के लिए पैसे मांगने शुरू कर दिए। मां ने मना किया तो नशे में धुत विनीत ने अपनी मां के साथ मारपीट शुरू कर दी। इस दौरान घर में मौजूद युवक की बहन अंजलि ने उसे रोकने का प्रयास किया। आरोप है कि गुस्साए विनीत ने पास रखा फावड़ा उठाकर अपनी मां और बहन पर हमला बोल दिया, जिसके चलते दोनों महिलाएं गंभीर रूप से घायल हो गई। चीख पुकार सुनकर मौके पर पहुंचे ग्रामीणों को देख आरोपी युवक घर से फरार हो गया। ग्रामीणों द्वारा पुलिस को घटना की जानकारी देते हुए घायल मां बेटी को अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां डॉक्टर ने रीता को मृत घोषित कर दिया। इसके बाद पुलिस ने मृतक के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। वहीं अंजलि की हालत गंभीर बनी हुई है। थाना प्रभारी मिथुन दीक्षित ने बताया कि आरोपी की तलाश जारी है।
ग्राम बली में कल विनीत लड़का है एक, विनीत गुज्जर, जिसने अपनी माँ रीता और अपनी बहन अंजलि की मारपीट कर दी। गन्ने का पैसा कुछ आया हुआ था, उसी गन्ने के पैसे के लिए शराब के लिए वो मांग रहा था, जिसको माँ ने इनकार किया तो माँ माँ को पीट कर अस्पताल में, नागर अस्पताल के दौरान मौत हो गई। वह अंजलि का इलाज अभी भी नागर हॉस्पिटल में चल रहा है। प्रार्थना पत्र भी मिला नहीं है, पुलिस उनके संपर्क में, जैसे भी मिलता है प्रार्थना पत्र, मुकदमा दर्ज करके विवेचना की जाएगी और अभियुक्त को जेल भेजा।
राज्य सरकार की मंशा के अनुरूप पुलिस अधीक्षक के निर्देशन में थाना पुलिस देर रात गश्त कर रही थी। उसी दौरान पुलिस को एक सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने चेकिंग के दौरान एक मैक्स पिकअप गाड़ी से शराब बनाने का सामान बरामद किया। पुलिस को गाड़ी से एक्स्ट्रा नेचुरल अल्कोहल की 12 कैन बरामद हुई है। साथ ही शराब के खाली ढक्कन और क्यूआर कोड बरामद हुए। इस कारोबार को करने वाले आरोपी पूरन सिंह निवासी रेपुरा थाना रामगढ़ को पुलिस ने गिरफ्तार कर जेल भेज दिया।
दरअसल शिकोहाबाद थाना पुलिस देर रात मैनापुरी चौराहे के समीप वाहनों की चेकिंग कर रही थी। उसी दौरान पुलिस को संदिग्ध वाहन दिखाई दिया, जिसे देख पुलिस ने उसे पकड़ने का प्रयास किया, लेकिन चालक ने पुलिस को देखकर गाड़ी भगा दी। पुलिस ने कड़ी मशक्कत के बाद गाड़ी को बोझिया कट के समीप पकड़ लिया। इस गाड़ी में पुलिस को शराब बनाने का सामान बरामद हुआ। वहीं गाड़ी चालक को पुलिस ने गिरफ्तार कर जेल भेज दिया। इस पूरे प्रकरण की जानकारी देते हुए सीओ शिकोहाबाद बलदेव सिंह खनेड़ा ने बताया कि राज्य सरकार की मंशा के अनुरूप शराब तस्करों के खिलाफ अभियान चलाए जा रहे हैं कि कहीं भी शराब का गोरख धंधा न हो। इसी क्रम में शिकोहाबाद पुलिस को एक सफलता हाथ लगी। पुलिस ने शराब बनाने का सामान बरामद किया। इस सफल अनावरण के लिए थाना पुलिस को एसपीसी की तरफ से दस हजार का इनाम भी दिया गया।
में जो टुंडला में चुनाव होने जा रहा है तो राज्य सरकार ने यह अभियान चलाया है कि शराब तस्करों के खिलाफ अभियान चलाकर गिरफ्तारी की जाए। इसी क्रम में कल हमारे प्रभारी निरीक्षक अपने हमराही उप निरीक्षक नितिन त्यागी, ओमपाल सिंह और अन्य पुलिसकर्मियों के साथ में तथा आबकारी निरीक्षक के साथ में चेकिंग कर रहे थे। तो एक वाहन UP तिरासी सिटी जीरो पाँच सौ चार, ये यूटिलिटी वाहन है, ये आता दिखाई दिया। पुलिस टीम को देख के ये भागने लगा। पुलिस टीम ने इसको दौड़ाकर पकड़ा। तो इसमें जो है कुछ अवैध सामान पाया गया। बारह केन चार सौ अस्सी litre E N A extra natural alcohol, दो किलो यूरिया, चार सौ अस्सी ढक्कन, दो सौ खाली पाउच, रैपर और ओ आर कोड आदि इसमें गाड़ी में बरामद हुए। इस गाड़ी में जो अभियुक्त था पूरन सिंह, इसको पुलिस ने तत्काल पकड़ लिया गया। पूरन सिंह पुत्र हरिओम, ग्राम रैपुरा, थाना रामगढ़, इसको पकड़ लिया गया। इससे पूछताछ की गई तो इसने पूछताछ में बताया कि साहब इस आगरा में किसी जगह पर तीन लोगों ने, नीटू यादव, दानवीर और काशिम, इन लोगों ने ये सामान इस गाड़ी में लदवाया था।
INBCN news के लिए फिरोजाबाद से रिपोर्टर रिहान अली की रिपोर्ट।
तो आज के प्रदेश के खबरों में वक्त चला यही रुकने का। ताज़ा खबरें देखने के लिए आप देखते रहिए INBCN news. नमस्कार।